गुड मॉर्निंग बच्चो दिस इस क्लास्टेस अनलाइन क्लास मैसल प्रत्मा जैस्वा सब्जक्ट साइन्स टोटिया इल्ल漫 चैटर वाईउधर दिवाईट करना मतलब जो हमारे मतीरियो से उनको हम कैसे अलग लग गुरूप में रखेंगे इस बारे में हमारा चैटर है तो let us started बढ़ चैप्टर, उसके पहले हम जो है डिस्कस कर लेकिए हमने पिछले चैप्टर में क्या के पढ़ा था जैसे कि पिछले चैप्टर हमारा वीविंग के उपर था फाइवर्फ के उपर था तो फोर्थ चैप्टर ये वाला जो फोर्थ चैप्टर तो इसकी एक्सराइज आपको पोस्ट कर दी गही है, सभी लोग अपना वर्क कम्प्लीट कर लिजेगा, I hope आपको फोर्थ चैप्टर तक वर्क अप कम्प्लीट हो जाएगा, अब आज से जो हम फोर्थ चैप्टर स्टार्ट करेंगे, तो चैप्टर के एक्कॉर्डिंग, लुक एट इमेज गिवन व्लो एंड फाइंड दा ओड अबजेक्ट, तो बच्चों उसमें यह कह रहा है कि आप जो नीचे पिक्चर दिये गए, इनको देखें और इसमें से जो और अबजेक्ट है, उनको आप बाहर कर दीजिए, या इनको जो गिवन इसमें आप लिख दीजिए, तो बच्चों, हम अब और कैसे जानेंगे, तो सिधी से बात कि जब हम किसी वर्क को करते है तो उसमें यूस होना वाले अबजेक्ट जो ने होते हैं ये उस गरुप के होते है, जैसे अगर हम खेलने जा रहे हो, तो हम खेलने के लिए उबजेक्ट क्या क्या ज़रूरी होगा, जैसे कि आपने बाड़ा चाहिए या फिर बैडविंटन चाहिए या फिर हमें फुटबॉल चाहिए तो इस तरह से जो वो यह सारे जो आपजेक्ट हो क्या है खेलने वाले आपजेक्ट के ग्रुप में डिफाइन किया जाएंगे तो ऐसे ही यह देखिए अब यहां पर जितने चीजे आप आपको दे तो यह इतनी चीजे क्या है बच्चो पढ़ने के काम आती कि जब हम पढ़ाई करते है तो रात में जब हम पढ़ते है तो हमें लाइम की जब पढ़ती है दिन में नहीं पढ़ती है लेकिर रात में पढ़ती है हम पढ़ेंगा तो हमें बैक चाहिए हमें कॉपी चाहिए प पढ़ते समय इनकी जरूरत नहीं है, ये काच का अबज़क्त दिखता है ये, ये नोट बुक है, तो ये नोट बुक है तो बच्चों ये पढ़ने के ही काम आएगी, ये नोट बुक में ये मिरल है, ये देखेज, ये मिरल है, तो मिरल जो है पढ़ते समय मिरल का कोई आँए अपजक्त पेंगे ये आवड अबजक्त है, तो ये थूर आड आपज़क्त है, तो हम हमारे जो देली लाइफ में क्या है, हमें बहुत बार जो है चीजों को short करना पड़ता है, arrange करना पड़ता है, जैसे हमें जब school जाना हो, तो भी क्या होता है, अपनी books को arrange करनी पड़ती है, तो हमें time table के recording, सारी book को short करना पड़ता है, तो हमें जो पढ़ने वाली books होती है, हमें वही ले जाना होता है, तो हम क्या तो ऐसे डेली हम बहुत कम होता है, अगर हमें नहाने जाना है, तो हम नहाने जा रहे हैं, तो हमें नहाने जा रहे हैं, तो हमें सोप, या बकेट, जग, इस टाइप के आपजेक्ट ले जाने हैं, हम खेलने जा रहे हैं, तो हमें खेलने से समंधित आपजेक्ट ले जाने हैं तो मतलब अलग-अलग कावों के लिए हमें हर समय आपजिट को अरेंज करना पड़ता है, श्रॉड करना पड़ता है, ठीक है? यह देखिए, जैसे कि यहाँ बुक में आपको इस एक्जमपल दिया, for example, when you go to a library, अगर आप लाइबरेरी जा रहे हैं, तो you you can see books arranged न, particular order तो क्या करते हैं, गर आप लाइड़ी जा रहे हैं, तो बुक को आप जो एक particular order में arrange करेंगे, at home, in the kitchen, you must have, see your mother arranging groceries and utensils in different racks and cupboards, तो आप देखिए, kitchen में आपने देखाऊगा कि आप में ममी जो है groceries को और utensils को एक अलग rack में या cupboard में अलग-अलग जो है differentiate करके grouping करती है, shorting और arranging material helps us to find things easily, तो short करने से हमें, short करने से जो है, हमें चीज़े जो है easily मिल जाती हैं, हमारे आवशक्ता पढ़ने पर हमें easily मिल जाती हैं, तो the process of putting things or materials into a group, और categories is described classification, तो materials को या चीज़ों को एक group में arrange करना जो है, वो कहलाता है classification, in any classification, things are grouped on the basis of the similarities or difference in their properties of characteristics, तो grouping करने के लिए हमें क्या करना पढ़ता है, कि उनकी जो characteristics है या उनकी similarities या उनकी differentiation देख कर ही, हमें उनने अलग-अलग, अगर वो एक दूसर से different है तो हमें अलग-अलग रखेंगे, अगर वो similar है तो हम एक साथ रखेंगे, तो इस तरह से हम उन उनकी similarities और difference को देख करें, हम उनको classified करते हैं, तो let us learn about some of the properties based on which materials can be grouped और classified, तो यहाँ पर हम कुछ चीजों की quality, character sticks से बारे विए हम आगे जानेंगे, कि जिसके दौरा उनने group, उन्हीं कैसे classified किया गया, तो उसके लिए जो vicious characteristics है, वो हम इस chapter में पढ़ेंगे, तो सबसे पहल पहला जो feature हो है, lecture, lecture का meaning होता है, बच्चों, चमक, या shine, ठीक है, इसका meaning होता है, चमक या shine, look at figure 5.1, देखिए, figure 5.1 को देखिए, यह है, आपका निचे, यह देखिए, What is common between the object, shown in the figure, तो इन में क्या common है, they all have a shine of lusher, lusher is a defined as a property of a material to shine, तो lusher बच्चों, material से उस खुड को कहते हैं, जिसके दोरा उसकी चमक पता चलती है, अगर किसी भी वस्तों में किसी प्रकार की चमक है, तो वो उसका lusher property कहलाएगा, किसी भी material की shine property ही उसकी lusher है, ठीक ह अगर कोई वस्तों चमक रही है, कोई में चमक रहा है, तो हम यह कह सकते हैं कि इसमें lusher है, और अगर कोई वस्तों नहीं चमक रहा है, तो उसमें lusher नहीं है, जैसे कि हम cloth का रिते हैं, जैसे हमारा जो रेसम का cloth है या cotton का cloth है, तो दोनों में ज्यादा luxurious कौन सा होगा बच तो किसे भी material की चमक ही उसका लक्षर कहलाता है. Materials that are shiny in appearance are known as luxurious materials. वो material जो दिखने में चमकदार होती हुन्हें हम luxurious material कहते हैं. Example are metals like gold, silver, bronze and iron means sona, chandi, kasa या लोहे का जो भी material होता है that are dull in appearance. तो जो भी material होता है लोहा से यह सभी क्या है? Lusherious material है, जिनमें चमकदार material है. उसके अलावा dull in appearance और lake shine are known as non-lusherious material. और वो material जिनमें जो appearance में dull होती है, जिनमें चमक नहीं होती है, उन्हें हम क्या कहते हैं? Non-lusherious material. Example, paper हो गया, rubber हो गया, cardboard हो गया, wood हो गया, sand हो गया, wool हो गया, यह सभी क्या है? Non-lusherious material है, इनमें क्या है? चमक नहीं है. Some luxurious material can lost their shine and appearance dull when they are exposed to air or moisture for a long duration. और कुछ luxurious material जो होती है, जिनने हम अगर open में रख दे, तो वो क्या करती है? अपनी चमक खो देती है और dull हो जाती है. तो वो क्या हो, जब उनको open रखा जाता है, तो air से react करती है और moisture content करके क्या करती है? अपना luxurious खो देती है और वो dull हो जाती है, अब activity first देखिए. तो देखे जैसे यहाँ पर दिया गया है, steel spoon, तो steel spoon तो बच्चो चमकदार तो होगा, इसलिए वो लश्चिरियस में है, जैसे हमारे जब रख दी है, या हमारा coins, तो coins में भी चमक होगी, क्योंकि metal है, आपको एक बाद यह बता दे कि all matter है, लश्यर, चीतने हमारी धात में तो बाद यह बता है, तो coins में भी लश्यर है, plastic spoon, जो प्लास्टिक चमक होगी बच्चो उसमें लश्यर नहीं होगा, क्योंकि वो लश्चिरियस नहीं होगी, bottle opener, जो bottle का opener है बच्चो वो metal का होगा, या plastic का भी हो सकता है, तो यह अगर bottle का opener जो है, उसमें plastic cover रहे तो यह लश्यर नहीं होगा, cardboard piece से भी लश्यर नहीं होगा, aluminium sheet, aluminium sheet बच्चो लश्यर नहीं होगी, क्योंकि इसमें metal इसमें लश्यर चमक होगी, ठीक है, तो यह activity सभी लोग समझ में आगया, सभी लोग बुप में कर लेंगे, अब बच्चे जो दूसरा हमारा character है, जिसके दोरा हम materials को short करते हैं, वह है texture, texture बच्चे वह उस गुड़ को कहते हैं, जिसके आधार पर हम classify करते हैं, कि यह material जो है rough material है, कि smooth material है, कि यह बहुत ज़्यादा soft है, यह बहुत ज़्यादा चिकना है, यह बहुत ज़्यादा rough type का दिख रहा है, तो texture of a material refers to how it feels when touched, तो छूने पर material कैसे, छूने को बाद हमें कैसा दिखता है, तो वह हम छू कर हम उसका texture जान पाते हैं, उसके स्वभाव को जान पाते हैं, based on the texture, there are two categories of materials, तो texture के अधार पर material को दो भागों में बटा गया, दो groups में बटा गया, सबसे पहले rough material, जब material को छूने पर हमें rough type का ऐसास हो, wrinkled type का ऐसास हो, तो वो होता है, हमारा rough material, जैसे की stone, पत्थर, wood, body scrubber, और sand paper, जिसके surface smooth ना हो, उबड़ खाबड़, दूसरे हम कहते हैं rough material, और दूसरा group है smooth material, तो smooth material, जब कोई चीज छूने पर हमें बिल्कुछ चिकनी, smooth surface लगे, बिल्कुछ plain surface लगे, तो उसे हम कहते है smooth material, जैसे like a piece of cloth, cotton, wool, sponge, soft wise and foam, यह सभी क्या है, छूने पर हमें इसकी जो skin है, वो बिल्कुल सता है, इसकी एकदम साफ दिखती है, एक बरावर दिखती है, उब कि वो किस category में rough material है या smooth material है, अब जो हमारा तीसरा गुण है, वो है hardness, hardness बच्चो, materials can be hard or soft, जो materials है वो hard हो सकती है या soft हो सकती है, let us perform a following activity to understand this, means इस activity के दारा भी हम चीजों के hardness या softness को समझ सकते हैं, तो इसमें क्या करना है बच्चो, हम क्या करेंगे material, जैसे की wood है, wool है, stone है, cotton है, foam है, इस पांजे इसको क्या करेंगे, एक अठा कर ले, तो देखिए hardness या softness बच्चो, हम उसको compress करके जान सकते हैं, किसी भी material, अगर material hard है, तो वो compress नहीं होगा, वो difficult to compress, उसको दबाने पर तो अगर कोई जो है, object है, material है, और वो compress करने में बहुत जादा hard है, बहुत जादा difficult है, तो हम समझ लेंगे कि वो material hard है, और अगर हम उसे दबाएंगे, वो आहसानी से compress हो जाएगा, तो हम समझ लेंगे कि यह material soft है, ठीक, अब हम activity को warning देखिए समझते हैं, जैसे wood है, लकड है, आप कोई भी लकडी को object अगर आप दबाएंगे, तो वो क्या होगा, वो दबेगा नहीं, उसको दबाने बहुत मेहलत करनी पड़ेगी, वो टूट जाएगा, लेकिन वो compress नहीं होगा, दबेगा नहीं, तो जो हमारा wood है, वो हमारा hard material है, tight hard material है, ठीक, wool, अब हम उन का गुच्छागर हम लेते हैं, तो हम क्या करेंगे, उसको जब हम हाथ से लेकर compress करेंगे, तो वो क्या होगा, वो दब जाएगा, छोटा हो जाएगा, अपना shape change कर लेगा, तो wool जो है, वो soft material है, कहने का मतला है, जब कोई object, compress करने पर अपना shape change ना करें, अपने shape को maintain रखें, तो वो क्या होगा, hard material होगा, और जब कोई object जिसको हम compress करें, तो वो अपना shape change कर दें, जिस shape में था, वो उस shape से दूसरे shape में चला जाए, तो वो material क्या होगा, soft होगा, है ना, अब stone, पत्थर, हम पत्थर को अगर हाथ से दबाएंगे, तो वो अपना shape change नहीं करेंगा, वो compress shape को maintain रखिएगा, तो ये क्या है, ये, hard material है, cotton, cotton को हम दबाएंगे, वो तुरन अपना shape change कर देंगा, वो soft material है, foam है, foam भी बच्चो soft material है, क्योंकि अपना shape change कर देता है, sponge है, sponge को हम दबाएंगे, तो ये भी बहुत जादा soft होता है, compress कर देंगे, तो इस तरह से हम जान पात है, material को classified किया जाता है, hard या soft material में, तो वो material जो compress करने पर अपना shape change ना करें, वो hard, जो compress करने पर अपना shape change कर देंगे, वो soft, for activity 2, we can see that some materials are very hard and difficult to compress, whereas other can be easily compressed, तो हमने activity में देखा कि कुछ materials जो है, वो compress करने बहुत जादा difficult थी, और कुछ जो है, वो compress करने बहुत जादा आसान थी, तो material that can be easily compressed are known as softer materials, यानि वो materials जो compress करने बहुत जादा easy थी, वो soft material, और materials that are difficult to compress are known as hard material, और वो material जो compress करने में difficult थी, वो क्या है, वो hard material, तो बच्चों, आज हम यहां तक पढ़ेंगे, next video उसके state के बारे में और उसकी other quality के बारे में चालेंगे, सभी बच्चे, आज की video साथ आप 4th तक का course complete कर चुके है, अब आपको 5th के इस video साथ notes, notes provide किया जाएगा, तो आप notes कर लेंगे, लेकिन 6th chapter में, 4th chapter के long question अभी बारे में, तो पहले long question करेंगे, फिर इसके notes करेंगे, ठीक है, तो सभी बच्चे, इस activity को, दोनो activity जो आपको दी गई अभी उसको पूरा कर लेंगे, और दोनो activity आप जो है, book में भर लेंगे, ठीक, तो good luck for your homework, यह दोनो activity यह आपको कर आपको पूरा करेंगे, तो आपको पूरा करेंगे, तैंक यू